नहीं तली मुना भाई टीन की शूटिंग जल्द ही परदे पर धमाल मचाने आ रही है संजू सरकिर्ट की जोड़ी बलेवुड में कई ऐसी फिल्में हैं जो एक बार परदे पर आई और लोगों के दिलों में बस गी अब आपको संजे दत और अरशद वार्सी की फिल्म मुनना भाई तो याद होगी ही मुना भाई को लोग हमेशा से ही पसंद करते आये हैं इस सीरीज की दो फिल्म में आ चुकी है संजे दत और अरशद वार्सी की जोड़ी ने परदे पर खूब धमाल मचाया है इस फिल्म की तीसरी सीरीज को लेकर पिछले कई दिनों से खबरे आ रही है लेकिन बीते दिनों ही फिल्म को बनाने वाले राजकुमार हिरानी पर सेक्शुल हैरेस में इंत के आरोप लगे है जिसके बाद कहा जाने लगा था कि फिल्म शायद अब टल गई है लेकिन ऐसा नहीं है खबर आ रही है कि फिल्म की रिलीज नहीं टली है फिल्म की शूटिंग जल्द ही शुरू होने वाली है हाल ही में खबर आई है कि फिल्म इस साल के अंत में शुरू हो जाएगी दरसल हाल ही में फिल्म के प्रोडियूसर विधुब विनोद चोपढा ने एक इंटर्व्यू में ये सारी बातें कहिए है विधुब विनोद चोपढा ने बताया है कि हमने अभी तक मुन्ना भाई तीन शुरू नहीं की क्यूंकि हमारे पास अच्छी स्कृट नहीं थी हाला कि अब हमने स्क्रिट्ट तयार कर ली है और हमें पूरी उमीद है कि इस साल के अंतक हम मुन्नना भाई टीन शुरू कर देंगे ऐसे में अब उमीद है कि इस साल के अंतक फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी बता दें कि बीते दिनों ही राजकुमार हिरानी का नाम मैटू में फस गया है फिल्म संजु की एक असिस्टेंट डायरेक्टर ने हिरानी पर गंभीर आरोप लगाए हैं महिला असिस्टेंट डायरेक्टर ने कहा कि हिरानी ने करीब 6 महीनों तक उसका शोशन किया है महिला के इन आरोपों के बाद इंस्ट्री हर दूसरा शखस भी चौक गया कि आखिर कैसे हिरानी पर ये आरोप लग गए है हाला कि दियामिर जा, पूजा भट और अर्शद वार्सी जैसे स्टार्स ने हिरानी का सपोर्ट भी किया है फिल हाल देखते हैं कि मुना भाई टीन कब शुरू होती है और कब मुना और सरकिट की जोड़ी परदे पर धमाल मक्चाने आती है